जय हिंद, लोकल वोकल न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रशांत त्रिपाठी। जब आप घर लेने जाते हैं तो आपके जेहन में रहता है कि हम अपने सपनों का घर लेने जा रहे हैं, जिसमें आपके माँ बाप, आपकी पत्नी, आपके बच्चे बहुत ही आराम से रहेंगे और उनकी सुविधाओं के लिए आप अपने पूरे जीवन की गाढ़ी कमाई उस घर में लगा देते हैं। लेकिन जब बिल्डर धोखा देता है तो आपके मन पे क्या गुजरती है और क्या गुजर सकती है, इसे जानना हो तो Raj Nagar Extension जाना चाहिए आपको। दरअसल Ghaziabad का Raj Nagar Extension इस समय काफ़ी विस्तार कर रहा है और इस जगह पे एक devika skypers टावर बना हुआ है, जिसमें लोगों ने अपनी गाढ़ी कमाई लगाई इस उम्मीद में कि खुशहाल जीवन वो जिएंगे। लेकिन कितनी परेशानियों में वो घिर चुके हैं, उनकी जुबानी सुनिए और ये ग्राउंड रिपोर्ट देख के जब आप घर लेने जा रहे हों तो सोचिएगा कि क्या आपके साथ भी कहीं बिल्डर ने धोखा तो नहीं किया। Ghaziabad के Raj Nagar Extension का इलाका पॉश कॉलोनी में गिना जाता है। इस समय यहाँ बड़े बड़े टावर खड़े हो चुके हैं। लोगों को खूब वादे करके बिल्डर अपनी तरफ ध्यान खींच रहे हैं। इन्हीं में एक बिल्डर है जिसने devika skypers के नाम से सोसाइटी बनाई है। यह बारह मंजिल की इमारत है। इस सोसाइटी में कुल छह सौ पचास फ्लैट हैं। इनमें से करीब चार सौ पचास फ्लैट बिक चुके हैं, जिसमें करीब दो हज़ार से ज़्यादा लोग रहते हैं। लेकिन यहाँ फ्लैट देते समय बिल्डर ने जो वादे किए थे उनमें से कुछ भी पूरा नहीं हुआ। यहाँ के लोग तमाम मूलभूत समस्याओं से जूझ रहे हैं। आलम यह है कि यहाँ पर लगी लिफ्ट की हालत जर्जर है। पिछले महीने इसी इमारत की लिफ्ट में करीब पैंतालीस मिनट तक एक सात साल की बच्ची फंसी रह गई, जिसे समय रहते ही लिफ्ट से निकाल लिया गया, वरना बड़ा हादसा हो सकता था।
इस वक्त मैं मौजूद हूँ Raj Nagar Extension यानी वी वी आई पी सोसाइटी के जस्ट एकदम बराबर वाली ये सोसाइटी है devika skypers. यहाँ पर साढ़े छः सौ फ्लैट बने हुए हैं और साढ़े चार सौ परिवार यहाँ अभी आ चुके हैं। लेकिन यहाँ तमाम समस्या ऐसी बनी हुई हैं जो ये साढ़े चार सौ परिवार के करीब दो हज़ार लोग इन समस्याओं से जूझ रहे हैं। ये बेसमेंट है यानी कि पार्किंग एरिया है। पार्किंग एरिया में यहाँ कूड़ा डंप किया जाता है। यहाँ इस वक्त मैं खड़ा हूँ तो यहाँ पर मतलब खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा है, इतनी भयंकर यहाँ बदबू है और इतना गंदगी नज़र आ रही है। आप खुद देख सकते हैं, तस्वीर खुद बयां कर रही है कि किस तरह से यहाँ पर ये कूड़ा डंप किया जा रहा है। अभी यहाँ के कुछ लोग हमारे साथ जुड़े हैं और यहाँ जो समस्या भी ये डंपिंग की है, कूड़ा डंप करने की है, लिफ्ट की है, सिक्योरिटी की है और यहाँ पर जो साफ़ सफाई की भी है, तो तमाम तरीके की यहाँ समस्याएं हैं और ख़ासतौर से पार्किंग की भी यहाँ प्रॉब्लम है। देखिए, पार्किंग पूरी तरह खाली है, आखिर अलॉट क्यों नहीं किया गया है, इसका जवाबदेही किसी के पास नहीं है। अभी मेरे साथ जुड़े हैं, अभी हम बात करते हैं यहीं रहने वाले लोगों से। क्या मेन परेशानी है जी, क्या है यहाँ ये मेन समस्या?
मेन परेशानी तो यहाँ भाई साहब बहुत सारी है, बहुत परेशानी है। एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ डब बना रखा है, यहाँ बनाने की जगह नहीं है, इसकी बदबू पूरी सोसाइटी पेरिस में घूमती है। इनसे कहा है कि मशीन लगा दी जो कूड़े को काटने पाटने वाली होती है, पर उन्होंने उस चीज़ पे भी ध्यान नहीं दिया। कोई यानी कि एक एक समस्या सुनानी शुरू करें तो कम से कम डेढ़ सौ समस्या यहाँ निकलेंगी।
यहाँ का जो बिल्डर है, कभी आपने जैसे जिनसे लिया है, खरीदा है ये फ्लैट, तो कभी उनसे शिकायत की है क्या कभी किसी मामले में कोई?
जी। बिल्डर से भाई साहब कम से कम पाँच सौ छः सौ बार शिकायत कर चुके होंगे। हर बंदा यहाँ बिल्डर से पीड़ित है हर प्रकार की समस्या से। जब भी जाते हैं बिल्डर पहली बात तो यहाँ आता ही नहीं है, बीच में कभी आता होगा आता होगा, अब तो बिल्कुल समाप्त हो गया उसका। ना यहाँ कोई ऐसा अधिकारी है जो जिम्मेदार आदमी जिससे शिकायत कर सकें। यहाँ कर्मचारी गण है, अगर कर्मचारी गणों की भी हम अगर शिकायत करने लगे तो उनके ऊपर भी कोई नहीं है। हमें तो यही नहीं पता चल रहा कि किसको शिकायत करें।
जी, आप जैसे बताएंगे कि जिस तरह से कूड़ा ये डंप किया जा रहा है, या समस्या तो बहुत सारी बताई है भाई साहब ने, लेकिन जो मेन समस्या भी हम यहाँ खड़े हैं, ये कूड़ा डंप किया जाता है, कूड़ा का कूड़े का निस्तारण कैसे होता है, यहाँ से कूड़ा कैसे जाता है बाहर?
जी, बताना चाहूँगा कि कूड़ा जो है यहाँ पर हर एक फ्लोर पे एक पाइप बनी है, उसमें आपको डालना होता है, कूड़ा नीचे आता है। और कूड़े की बदबू ये रहती है कि आप लिफ्ट के पास, अगर मैं ग्राउंड फ्लोर पे खड़ा हूँ तो कूड़ा कई बार दो तीन दिन तक निस्तारण नहीं होता है। यहाँ से बाहर कोई छोटी सी एक ठेले वाला, गाड़ी वाला आता है, वो अपना एक हफ्ते में पाँच दिन में अपना सामान लेके, कूड़ा लेके फिर वो जाता है। तो ये एक स्थायी एक व्यवस्था नहीं है जिसकी वजह से हैजा जैसी बीमारियाँ, कुछ भी बीमारी यहाँ फैलने का डर बना रहता है। इसके लिए हमने बिल्डर को मेल डाली है, राइटिंग कंप्लेन की है, इवन जी डी ए को और अथॉरिटीज़ को भी हमने लेटर दिए हैं इसके रिगार्डिंग, लेकिन दोनों तरफ से कोई सुनवाई नहीं हो पा रही है इस चीज़ के लिए।
अच्छा, एक एक रेरा रेरा सिस्टम आया है जो का, कानून के तहत है, उसमें कभी आप लोगों ने कोई शिकायत की है बिल्डर की?
हाँ जी, हमने रेरा में भी बहुत बार शिकायत करने की कोशिश की, लेकिन अभी तक कोई एक्शन उस पर नहीं हुआ। जैसा कि आपने आपको भी बताया कि अभी करीबन पौना घंटा के करीब एक बच्ची फंसी थी, तो हमको कहीं से भी किसी भी लेवल पे मदद नहीं मिलती है। हम पुलिस, ये बच्चे के जो पिता हैं विशाल सिंह जी, वो सिहानी गेट पुलिस स्टेशन में भी गए थे कंप्लेंट कराने के लिए बिल्डर के खिलाफ, लेकिन कोई एक्शन नहीं हुआ। अभी कल शायद पुलिस वाले आए थे, पहले तो वो कंप्लेंट ही नहीं लिख रहे थे। आप ही लोगों की मदद से जब कंप्लेंट, आप ही लोगों ने जब इंटरवीन किया मैटर को, तब कंप्लेंट लिखी गई और उसके बाद जो एक्शन हुआ है हुआ है।
इस सोसाइटी में साफ सफाई भी एक बड़ी समस्या है। चारों तरफ गंदगी का अंबार नजर आता है और बड़ी बात यह है कि जिन घरों का कूड़ा निकलता है उसका निस्तारण के लिए बेसमेंट में बनी पार्किंग में डंप किया जाता है, जिसके कारण पूरे इलाके में बदबू फैल जाती है।
समस्या सबसे बड़ी एक तो जनरेटर है, बाकी यहाँ पर रिपेयर मेंटेनेंस कुछ नहीं है, सिक्योरिटी कुछ नहीं है।
और सफाई वगैरह मेंटेनेंस कुछ नहीं है, यूं ही रोज़ गंदे रहते हैं। अभी देखिएगा फ्लोर सारे टूटे पड़े हैं। बिल्डर कहता है तीन साल का हमारा कॉन्ट्रैक्ट होता है मेंटेनेंस का, लेकिन आज तक उसने किसी भी तरह की मेंटेनेंस नहीं कराई है।
जी।
भाई उस समय तो ये सोच कर खरीदा था कि यहाँ सिक्योरिटी रहेगी, सेफ्टी रहेगी, साफ सफाई रहेगी, रहने में अच्छा लगेगा, लेकिन सब जीरो। अब आपको मैं एक चीज़ बताऊं, आप देखिए गेट पे बैरियल है, ये टंगा हुआ है, इसे करीबन डेढ़ साल दो साल से हो गए, ये ऐसा का ऐसा रस्सी से बंधा हुआ है। कृपया इसको देखें, इसकी फोटो खींचें, ये रस्सी से क्यों बंधा हुआ है? कोई काम नहीं कर रहा दो साल से।
जब हमने रिपोर्ट करी थी, रिपोर्ट करने के बाद तो पुलिस ने हमारी सुनी नहीं थी। उसके बाद जैसे हमने थोड़ा ट्वीट करा और मीडिया में वो ट्वीट गया और आप लोग आए यहाँ पे और आपने वो कवरेज करा और दिखाया टी वी के, उसके बाद उन्होंने रिपोर्ट भी दर्ज करी और वो लोग आए भी बीच में, बट कुछ खास देखने को नहीं मिला। बस वो आए और चले गए, किसी से इन्वेस्टिगेट नहीं करा, बातचीत नहीं हुई, तो हमें पता नहीं है कि क्या हो रहा है। बट इतना ज़रूर है कि वो एटलीस्ट आए तो सही, इससे ज़्यादा कुछ देखने को अभी तक नहीं मिला।
सबको दिक्कत आती है जी। अब जैसे मेरे जैसा एजिड आदमी है जो ऊपर नीचे चढ़ नहीं सकता है, अगर दो तीन फ्लोर भी चढ़ने पड़ जाए तो सांस फूल जाती है। तो सबके लिए प्रॉब्लम है। अब बच्चे आए तो बच्चों के लिए प्रॉब्लम है, अगर लिफ्ट हैंग हो जाए बाई चांस, बच्चा तो और भी ज़्यादा जल्दी घबरा जाएगा।
कौन से सन में आपने मकान खरीदा था ये?
मैंने पिछले साल ख़रीदा था ये दो हज़ार उन्नीस में।
नियम के अनुसार हर सोसाइटी में कूड़ा निस्तारण का प्लांट लगा होता है। ऐसा नहीं कि प्लांट यहां नहीं है, यहां प्लांट भी लगाया गया है, लेकिन वह पूरी तरह बंद पड़ा है। केवल दिखावे के लिए प्लांट लगाया गया है। यहां से निकलने वाला कूड़ा एक रिक्शे वाले के जरिए उठाया जाता है। कूड़ा उठाने वाले शख्स ने बताया कि उसे यहां से कूड़ा उठाने के लिए हर महीने तीन हजार रुपये मिलते हैं।
सर ये जाएगा मोटा गाँव, मोटा गाँव वहाँ खद्दा है।
मोटा गांव। अच्छा, तो ये कब से ले जा रहे हो आप?
ये तो मैं तीन चार साल से काम कर रहा हूँ सर।
तीन चार साल से। तो यहाँ तो यहाँ प्लांट लगा हुआ है, जनरेटर कैसे लगा है फिर ये?
ये जनरेटर नहीं सर, ये कूड़ा का मशीन है सर।
तो ये कुछ तो हो तो नहीं रहा यहाँ इसमें, भाई ऐसी खड़ी है।
ना नहीं आ रहा है सर, ऐसे खड़े हुआ है, कोई कोई कुछ बोलने बोल नहीं रहा है, इसमें कूड़ा डालो, वही करो करो कुछ नहीं।
अच्छा अच्छा, तो तुम यहाँ से जो ले जाते हो तो तुम्हें कौन पैसा देता है इसका?
इसका मैनेजर देता है सर, मैनेजर देता है।
कितने पैसे मिलते हैं आपको?
यहाँ से तीन हज़ार रुपया मिलता है सर।
तीन हजार।
स्थानीय लोगों की माने तो सोसाइटी में सिक्योरिटी जीरो है। गार्ड अवश्य नजर आता है, लेकिन उनकी कोई एंट्री नहीं होती और बैरियर भी खराब पड़ा हुआ है। हमारी टीम ने गार्ड से भी जानकारी ली तो उसने बताया कि अभी उनकी सिक्योरिटी की कंपनी मात्र तीन महीने से यहां पे आई हुई है, लेकिन जब से आई है तब से यहां पर बैरियर खराब पड़ा हुआ है।
यही नहीं, सोसाइटी में पावर बैकअप भी जीरो है। हालांकि लोगों को पावर बैकअप और तमाम मेंटेनेंस के लिए हर महीने एक रुपये अस्सी पैसे प्रति स्क्वायर फीट के हिसाब से भुगतान करना पड़ता है। बड़ी बात यह है कि दिल्ली एन सी आर में प्रदूषण का ग्राफ बड़ी तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन यहां चलने वाले जनरेटर से निकलने वाला धुआं खुद बता रहा है कि यह कितना प्रदूषण फैला रहा है। यहां रहने वाले लोगों का कहना है कि बिल्डर या उनका कोई भी जिम्मेदार कर्मचारी यहां नहीं रहता। अब ये समझ नहीं आ रहा है कि आखिर वो जाएं तो जाएं कहां, शिकायत किससे करें ताकि इन समस्याओं से निदान मिल सके। लोकल वोकल के लिए तेजस चौहान की रिपोर्ट।